गुजरी हुई ज़िंदगी को कभी याद न कर, तकदीर में जो लिखा है उसकी फरियाद न कर। जो होगा वो होकर रहेगा, तू कल की फिक्र में अपनी आज की हँसी बर्बाद न कर। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 28 अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में एक क्विज भी है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है और मैं हर क्वेश्चन से रिलेटेड काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको बताऊंगा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो अंत तक जरूर देखें दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों वहाँ पर मैं करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस बनाए, उसको आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि आपको इसी तरह की डेली मॉर्निंग में वीडियोस मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें दोस्तों, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में किसे प्रथम विश्व कृषि पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों हाल ही में प्रथम विश्व कृषि पुरस्कार प्राप्त हुआ है doctor professor M S Swaminathan ji को। ठीक है, ऑप्शन बी राइट है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। आपको बता दें भारत के हरित क्रांति के मुख्य स्थापत्य जो थे वो प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन को 2018 के लिए विश्व कृषि पुरस्कार सम्मानित किया गया है। ठीक है, और प्रथम विश्व कृषि पुरस्कार की वैश्विक जूरी ने यह घोषणा की है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि Indian Council of Food and Agriculture द्वारा आयोजित आपको बता दें कि Swaminathan global dialogue in climate change for food security नामक विशेष सत्र में नई दिल्ली में विज्ञान भवन उपराष्ट्रपति नायडू ने पुरस्कार प्रस्तुत किया है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको बता दें कि प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन का नाम जो है बहुत प्रसिद्ध वैज्ञानिकों में आता है, क्योंकि ये भारत में हरित क्रांति के जनक, ग्रीन रेवोल्यूशन के जनक, इन्हें ग्रीन रेवोल्यूशन लाने का से इनको दिया जाता है। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? 1967-68 में। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट कई बार एग्जाम में पूछा गया है। सबसे पहले तो आपको यही याद रखना है कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन है, और शुरुआत कब हुई थी? 1967 में। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछ लेता है कि विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन थे? तो ये थे डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग। ठीक है, नॉर्मन बोरलाग के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता है दोस्तों। नॉर्मन अर्नेस्ट बोरगा, बोरलाग जो हैं नोबेल पुरस्कार विजेता एक अमेरिकी कृषि वैज्ञानिक थे, जिन्हें हरित क्रांति का पिता माना जाता है विश्व स्तर पर। ठीक है, और यहाँ पे आपको बता दें कि ये हरित क्रांति में अपनी भूमिका को लेकर रोग मुक्त उच्च उत्पादकता और वाली गेहूं की किस्मों के विकास में भूमिका के लिए विश्व खाद्य पुरस्कार के संस्थापक के रूप में इन्हें जाना जाता है, नॉर्मन बोरलाग को। ठीक है, नॉर्मन अर्नेस्ट बोरगाल बोरलाग को। ठीक है, तो विश्व स्तर पर इन्होंने उन्नीस सौ सत्तर के दशक में मैक्सिको में बीमारियों से लड़ लड़ सकने वाले गेहूं की एक नई किस्म की विकसित की थी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, भारत में हरित क्रांति के जनक है प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन, विश्व स्तर पर नॉर्मन बोरलॉग हैं। वहीं दोस्तों अगर बात करें कैलाश संख्याला की, तो कैलाश संख्याला जी ये एक प्र-, भारतीय प्रकृतिवादी संरक्षणवादी थे और ये दिल्ली जूलॉजिकल पार्क के निदेशक और राजस्थान चीफ वन वार्डन थे और इन्हें बाघों के संरक्षण के लिए काफ़ी लोकप्रिय हुए हैं। ठीक है, बाघों के संरक्षण के लिए काफ़ी लोकप्रिय हैं, तो इसलिए इन्हें भारत का टाइगर मैन के रूप में जाना जाता है। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाता है भारत का टाइगर मैन किसे जाना जाता है? कैलाश संख्यालय। ये फैक्ट आपको याद रखना है। दोस्तों अगर यहाँ पे बात करें सुंदरलाल बहुगुणा की, तो इनसे रिलेटेड भी बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। भारत में चिपको आंदोलन के जनक कौन है? सुंदरलाल बहुगुणा। चिपको आंदोलन कब हुआ था? ये हुआ था तत्कालीन उत्तर प्रदेश था, लेकिन अभी उत्तराखंड में है, चमोली जिले में प्रारंभ हुए थे। ये है पर्यावरण आंदोलन था, एक रक्षा आंदोलन था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना था, वृक्षों की कटाई की विरोध करने के लिए किया गया था। तो उसके जनक कौन है? सुंदरलाल बहुगुणा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है। ठीक है, तो हाल ही में किसे प्रथम विश्व कृषि पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों किसको मिला है? प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन को। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको जरूर याद रखना है। इसके अलावा प्रोफेसर स्वामीनाथन को बीसवीं शताब्दी के बीस सबसे प्रभावशाली एशियाई लोगों में से एक और भारत के एकमात्र तीन में से एक रूप में टाइम्स पत्रिका द्वारा प्रशंसित किया गया है और अन्य दो महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। ठीक है, सारे फैक्ट आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट नोट जरूर करते चलिए। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों, मोटिवेशन सपोर्ट करने के लिए प्लीज़। यदि आपको कुछ भी फायदा हो तो इस, होता हो इस वीडियो से हमारे थोड़ा सा भी, तो इस वीडियो को लाइक कर दे। टारगेट है बारह हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट फटाफट वीडियो को लाइक जरूर करें। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वार्षिक द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन में मोदी जी किस देश की तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, जापान की तीन दिवसीय यात्रा पर गए। देखिए आपको बता दें कि अपने प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने जापान की तीन दिवसीय यात्रा की शुरुआत कर दी है। अपनी यात्रा के दौरान मोदी अपने समकक्ष श्री शिंजो आबे, जो कि जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं, तेरहवें वार्षिक तेरहवें भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे और मोदी श्री आबे की बारहवीं बैठक और पांचवीं वार्षिक शिखर बैठक होगी। ठीक है, भारत और जापान के बीच विशेष सामरिक और वैश्विक साझेदारी के ढांचे के तहत दोनों नेताओं पर पारस्परिक हितों के द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर व्यापक चर्चा होगी। ठीक है, जापान की बात करें तो जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो है। करेंसी है जापानी येन और प्राइम मिनिस्टर है शिंजो आबे। जापान का प्राचीन नाम क्या था? निप्पन। जापान का प्राचीन नाम था निप्पन। जापान जो है प्राय चार बड़े द्वीपों का देश कहा जाता है। ये द्वीप हैं दोस्तों होकाइडो, होन्शु, शिकोकू, क्यूशु तथा होकाइडो, होन्शु, शिकोकू तथा क्यूशु। सूर्योदय का देश किसको कहा जाता है? जापान को। एशिया का सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश कौन सा है? जापान। ठीक है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना। बात करें चीन की तो राजधानी है चीन की बीजिंग। चीन के वर्तमान राष्ट्रपति शी जिनपिंग। और जापान में दोस्तों यहाँ पे एक फैक्ट आपको याद रखना, अगला जो ओलंपिक गेम्स होगा 2020 का टोक्यो में होगा। ठीक है, जापान की राजधानी टोक्यो में होगा। अमेरिका की बात करें तो अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड जे ट्रंप का राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। डीसी का फुल फॉर्म होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया।
ठीक है, तो वार्षिक द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन में मोदी जी की इस देश की तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं, ये गए हैं जापान की तीन दिवसीय यात्रा पर गए हुए हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि जापान, जापान की जो गुप्त गुप्तचर एक संस्था है वो है नाइचो, और जापान की संसद का क्या नाम है? डायट। ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बर्लिन में विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन स्टार्टअप पुरस्कार किसने जीता है? दोस्तों बर्लिन में विश्व स्वास्थ्य शिखर स्टार्टअप पुरस्कार जीत लिया है Rupal Sharma ji, option A right हो जाएगा। देखिए तेईस वर्षीय भारतीय वैज्ञानिक रूपम शर्मा ने अपने आविष्कार मनोव्यू दृष्टिहीन लोगों के लिए दुनिया की पहली बुद्धिमान और व्यक्तिगत सहायता प्रणाली के लिए विश्व आविष्कार शिक्षक शिखर सम्मेलन स्टार्टअप पुरस्कार दो हज़ार अठारह जीता है। हाल ही में बर्लिन में विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन के वार्षिक समारोह शर्मा को सम्मानित किया गया था। वह 2016 में एमआईटी टेक रिव्यू द्वारा 35 वर्ष से कम आयु के शीर्ष नौ परिवर्तनों में से एक के रूप में पहचाने जाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं। और इस वर्ष जनवरी में भारत के राष्ट्रपति द्वारा रूपम को राष्ट्रीय युवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, तो बर्लिन में विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन स्टार्टअप पुरस्कार किसने जीत लिया है? ये जीत लिया है रूपल शर्मा ने। दूसरा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? ये हुआ है गुवाहाटी में। देखिए आपको बता दें गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2018 का दूसरा संस्करण असम में शुरू हो गया दोस्तों। 50 देशों की 100 से अधिक फिल्मों की स्क्रीनिंग होगी। और गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का विषय क्या है, थीम क्या है? वसुधैव कुटुम्बकम। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें कि गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का उद्घाटन फिल्म निर्माता जहू बरुआ की भोगा खिड़की यानी टूटी हुई खिड़की के आयोजन असम सरकार के स्वामित्व वाली ज्योति चित्रबग जो कि फिल्म स्टूडियो और सोसाइटी द्वारा भूपेन हजारिका क्षेत्रीय सरकारी फिल्म और टेलीविजन संस्थान के सहयोग से किया जाता है। ठीक है, तो दूसरा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ शुरू होगा? असम की, असम के गुवाहाटी में। अगला क्वेश्चन है, 2018 की विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप किसने जीती है? दोस्तों 2018 की विश्व बिलियर्ड्स, बिलियर्ड्स चैंपियनशिप जीत ली है सौरभ कोठारी ने, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। देखिए भारत के जो सौरभ कोठारी हैं सिंगापुर के पीटर गिलक्रिस्ट को हराकर 2018 का विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप खिताब जीत लिया है। पूर्व राष्ट्रीय और एशियाई बिलियर्ड्स चैंपियनशिप पिछले दो वर्षों में दो बार प्रतिष्ठित विश्व बिलियर्ड्स का खिताब जीतने से चूक गए थे, जिसमें बेंगलुरु में 2016 में फाइनल में गिलक्रिस्ट से मिली हार भी शामिल थी। तो 2018 का विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप किसने जीत लिया है? सौरभ कोठारी ने जीत लिया है। किसको हराकर? सिंगापुर के पीटर गिलक्रिस्ट को हराकर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? दोस्तों श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं Mahinda Rajapaksa, option B right हो जाएगा। देखिए आपको बता दें कि पूर्व राष्ट्रपति महिंदा राजपक्षे ने श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री के रूप में सो जो शपथ ले लिया उन्होंने रानिल विक्रमसिंघे स्थान स्थान लिया है, ठीक है, रानिल विक्रमसिंघे का। और श्री राजपक्षे को कोलंबो में उनके कार्य, कार्यालय में राष्ट्रपति मैत्रीपाल सिरिसेना ने शपथ ग्रहण दिलाई है। हालांकि श्री विक्रमसिंघे के नेतृत्व में संयुक्त राष्ट्र पार्टी ने विकास को असंवैधानिक और अवैध मानते हुए इसका विरोध किया था, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र, ये आपको याद रखना है, श्रीलंका की राजधानी है कोलंबो, कॉमर्शियल राजधानी कोलंबो और एडमिनिस्ट्रेटिव राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। करेंसी है श्रीलंकाई रुपया। राष्ट्रपति कौन है? मैत्रीपाल सिरिसेना, ठीक है, राष्ट्रपति है मैत्रीपाल सिरिसेना। तो श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? महिंदा राजपक्षे बन गए हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको यहाँ पे कुछ और बता देता हूँ करेन्ट अफेयर्स की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए दोस्तों, पाकिस्तानी वकील अस्मा जहांगीर ने मरणोपरांत संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार जीता है, ठीक है। तो मरणोपरांत संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार किसने जीती है? पाकिस्तानी वकील अस्मा जहांगीर, अस्मा जहांगीर। देखिए पाकिस्तान की मानवाधिकार कार्यकर्ता और वकील असम जहांगीर को मरणोपरांत, अस्मा जहांगीर को मरणोपरांत तीन अन्य विजेताओं के साथ संयुक्त रूप से यह पुरस्कार सम्मानित किया गया है, ठीक है। और दोस्तों इसके अलावा बता दें कि मेनका गांधी ने Indian women national organic festival के पांचवें संस्करण का उद्घाटन कर दिया है, ठीक है। तो Indian women national organic festival के पांचवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया है? मेनका गांधी ने किया है। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों, लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, सीबीआई के अंतरिम निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर था ऑप्शन बी नागेश्वर राय। सभी स्टूडेंट स्टूडेंट ने डिटेल में और काफ़ी अच्छी जानकारी लिखी थी। अब देख लेते हैं आज का क्वेश्चन क्या है। सेहले वर्क जेवड़े को किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है? इथियोपिया, दक्षिण सूडान, श्रीलंका, जापान। तो यदि आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर पक्का पता होगा, नहीं देखी जस्ट यहाँ पे अभी आएगा स्क्रीन में, जरूर देख लीजिएगा। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखेंगे दोस्तों आप लोग, और पूरी जानकारी के साथ, जैसे मैं आपको पूरी पहला पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में पूरी जानकारी दिया हूँ, एक एक फैक्ट के साथ लिखेंगे आप लोग। वीडियो लाइक जरूर करें, टारगेट याद रखिएगा बारह हज़ार लाइक से टारगेट पूरा होना चाहिए। यदि आप लोग चाहते हैं कि मैं कंटिन्यू वीडियोज़ रखूँ, कमेंट जरूर करेंगे, इस वीडियो को शेयर कर दें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, ठीक है। चलिए, तो डेली आप मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें। आजकल हर एग्जाम में करेन्ट अफेयर्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और बाकी आपको कुछ सवाल सुझाव तो आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, Online Study Point के नाम से आईडी Instagram से सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।